नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अप्पू और Khushi gardening यूट्यूब चैनल में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गच्छ वाला यानी गोटुकुला पौधे के बारे में, जिसे हम बांग्ला में थानकुनी पत्ता भी कहते हैं। ये एक मेडिसिनल प्लांट है, इसके बहुत सारे औषधि गुण हैं। आप अगर गूगल में सर्च करेंगे तो आपको इसके औषधि गुणों के बारे में जानकारी मिल जाएगा। आज भी मैं खुद इसके रस को बहुत अच्छी तरह से पीता हूँ डेली। अब जान लेते हैं इस पौधे को हम गमले में कैसे ग्रो करेंगे। Step one, one part garden soil. आप कोई भी गार्डन सॉइल ले सकते हैं, मतलब आप कोई भी मिट्टी ले सकते हैं। मिट्टी को सिर्फ बालू चालने वाला चलनी से चाल लें। उसके साथ आप ले ले एक पार्ट सफेद रेत, मतलब नदी के सफेद बालू, और इसके साथ ले ले आप एक पार्ट कोकोपीट। कोकोपीट अगर आपके पास नहीं है तो आप लकड़ी के गुणा यानी वुडन पाउडर से भी काम चला सकते हैं। और इसके साथ आप ले ले एक पार्ट कंपोस्ट। आप कोई भी कंपोस्ट ले सकते हैं, गोबर की खाद ले सकते हैं, पत्ते की खाद ले सकते हैं, या फिर आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं। अगर आप गोबर की खाद लेते हैं तो गोबर की खाद जरूर एक साल पुराना होना चाहिए। इसके साथ हम ले लेंगे एक चम्मच नीम केक पाउडर यानी नीम खली के गुणा। यहाँ दिखाया गया हिसाब से मैंने अपना मिट्टी को तैयार कर लिया हूँ। स्टेप टू, अब हम पॉट सिलेक्शन करेंगे। इसके लिए हमें चौड़े मुंह वाला पॉट चाहिए। गमले का हाइट ज्यादा नहीं चाहिए, तीन से चार इंच होने से ही हमारा काम बन जाएगा। लेकिन गमले का मुंह चौड़ा होना बहुत जरूरी है। इसे आप अगर मेरे जैसा गमले में लगाते हैं तो देखिए कितना सुंदर और कितना बड़ा होगा। इसीलिए मैंने चौड़े मुंह वाला गमला ले लिया है। स्टेप थ्री, अब हम ड्रेनेज सिस्टम के बारे में बात करते हैं। बिना ड्रेनेज सिस्टम के आप खाली गटुकुला नहीं, कोई भी पौधा गमले में बचा नहीं सकते। यहाँ मैंने एक गमला का टुकड़ा ले लिया है, आप देख सकते हैं, एक तरफ से ऊंचा और एक तरफ से नीचा। अब मैं इसे गमले के होल के ऊपर रख दूंगा ऐसे। इसके ऊपर से स्टोन चिप का एक लेयर बना दूंगा। अगर आपके पास स्टोन चिप नहीं है तो आप बालू चाला हुआ पत्थर या ईंटा का छोटा-छोटा टुकड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिट्टी पत्थर के ऊपर आकर पानी को रोक ना दे, इसीलिए मैंने बिल्डिंग बनाने वाला बालू से एक लेयर बना दिया। बन गया हमारा ड्रेनेज सिस्टम। स्टेप फोर, हर बार हम पौधे लगाने के बाद पानी डालते हैं। इस बार हम पहले मिट्टी डालेंगे और धीरे-धीरे दाब देंगे ताकि अंदर हवा ना रहे। हवा रहने से फंगस अटैक का चांसेस रहता है, इसीलिए मिट्टी डालने के साथ-साथ हम मिट्टी को धीरे-धीरे दाबते हुए गमले को भरेंगे। अब हम पानी डालेंगे गमले में। गांव में धान के खेती जैसे होता है वैसे ही आज हम इस पौधे को लगाएंगे ताकि इसके रूट टूट ना जाए। हम जब बाजार से गोटुकुला खरीद के लाते हैं तब उसमें छोटा-छोटा रूट रहता है। दस में से दो से तीन में आपको ऐसे ही रूट मिल जाएंगे। इसका रूट बहुत नरम है, इसीलिए मैंने मिट्टी को पहले ही पानी से भिगो दिया ताकि हमारे रूट्स टूट ना जाए। अब हम मिट्टी को उंगली से छेद करेंगे और इसे धीरे से मिट्टी में रख देंगे और धीरे से उंगली से आस्ते आस्ते दबा देंगे ताकि पौधा अच्छे से लग जाए। ऐसे ही हम बाकी प्लांटों को लगा देंगे। देखिए दोस्तों, हमने सारा प्लांट लगा दिया। बस इतना प्लांट से ही हमारा गमला भर जाएगा। गर्मी और बरसात के सीजन में इसकी ग्रोइंग बहुत अच्छा होता है। पौधा लगाने के बाद दो से तीन दिन आप इसे छाया में रखें। स्टेप फाइव, अब हम बात करेंगे इसके सनलाइट के बारे में। आप अगर इसे फुल सनलाइट में रखते हैं तो ये अच्छा से ग्रो करेगा। आप अगर इसे बैल्कनी में उगाना चाहते हैं तो भी हो जाएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना होगा आप ऐसी जगह में इसको रखें जहां तीन से चार घंटा धूप आता हो, तब भी आपका प्लांट अच्छा से ग्रो कर जाएगा। स्टेप सिक्स, बात करते हैं इसके पानी के बारे में। गोटुकुला पौधे के लिए हमेशा मॉइस्चर मिट्टी बहुत अच्छा होता है, मतलब मॉइस्चर इसे बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब इसकी मिट्टी थोड़ा-थोड़ा भीगा रहे ऐसा मिट्टी इसे पसंद है। इसीलिए मैंने मिट्टी को बनाने के टाइम एक पार्ट कोकोपीट डाल दिया था ताकि मिट्टी हमेशा मॉइस्ट रहे। ऊपर की मिट्टी सूखने के बाद ही दोबारा पानी डालें। मिट्टी एकदम सूख जाने से पौधे मर जाएंगे, इसीलिए कभी मिट्टी को एकदम पूरा सूखने ना दें। स्टेप सेवन, अब हम बात करते हैं इसके कीड़े मकोड़े के बारे में। ज़्यादातर इसमें कोई कीड़ा मकोड़ा नहीं पाया जाता, फिर भी आप अगर चाहें तो इसमें नीम तेल स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन किसी भी केमिकल पेस्टिसाइड इस्तेमाल ना करें क्योंकि इसकी पत्ती को रस हमें पीना है, इसीलिए कोई भी केमिकल ना यूज़ करें। नीम तेल की मात्रा थोड़ा ज़्यादा या कम होने से भी कोई असुविधा नहीं है। ये टोटली ऑर्गेनिक है। इसे आप 15 से 20 दिन के अंतर में आप इस पौधे में स्प्रे कर सकते हैं। स्टेप एट, अब हम बात करते हैं इसके खाद के बारे में, यानी फर्टिलाइजर के बारे में। इस पौधे के लिए ऑर्गेनिक खाद ही सबसे बेस्ट है। इस पौधे के पत्ते को हम खाने के लिए इस्तेमाल करेंगे, इसीलिए कोई भी केमिकल खाद इसमें ना डालें। सरसों खली का पानी 10 से 15 दिन के बाद बाद आप इसमें डाल सकते हैं। इस चम्मच के दो से तीन चम्मच सरसों का खली मतलब मस्टर्ड केक पाउडर आप एक लीटर पानी में डाल दें और इसे एक हफ्ता छोड़ दें। उसके बाद पानी को अच्छे से घोल ले, घोल के उसी पानी को आप इसमें डाल सकते हैं, या फिर आप इसमें एक मुट्ठी कोई भी कंपोस्ट डाल सकते हैं, चाहे वो गोबर की खाद हो, चाहे पत्ते की खाद हो, या फिर वर्मी कंपोस्ट हो। अगर आप गोबर की खाद इस्तेमाल करते हैं तो एक साल पुराना जरूर इस्तेमाल करें। कोई भी कंपोस्ट आप एक मुट्ठी हर महीना डाल सकते हैं। दोस्तों, और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, या फिर मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप नंबर में भी पूछ सकते हैं, मैं आंसर दे दूंगा। और दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। नमस्कार।